हेलो एवरिवन वेलकम बैक टू माई चैनल लेट्स डिसकस फ्रेंड्स आज हम क्लास 9 का साइन्स सब्जेक्ट का वक्सित नंबर 49 डिसकस करेंगे और यह वक्सित आपका 29 अक्टूबर 2020 के लिए है तो आए इसे प्रोपर वे में डिसकस करते हैं फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल पास और फ्रेंड्स इस चैनल पर आपको एक से दो दिन पहले वक्सित की सॉलूशन प्रोवाइड कर दी जाती है ओके तो आईए स्टार्ट करते हैं जिए ग्यान वी नोट एड़ वाटर इन मिनरल सॉल्ट और अबज़र बाइड रूट फ्रम दर स्वाइल से अबज़र करके वो डिफरेंट पार्ट प्लांट में पहुंचाते हैं ठीक है वो जायलम कहलाता उसी प्रकार जब फूड उपर प ठीकलाओ फिल की उपर तो वह क्या होता है वो फिर डिफरेंट पाट प्लांट में चैनल्चाइट पूड को ट्रांस्पुर्ट करता वो कहलाता है फौरें अव्मेंदश दान्स्टॉड और फूड अग्य으면 भाटर प्लांट में से जाताूज। element or phloem of the component of the phloem kya kya save tissue companion cells phloem parenchyma or phloem fibers a save tubes tubes are the same tubular cells with perforate wall every shive tube cell is accompanied with the companion cell companion cells have the nucleus and other cells organelles except the phloem fibers all over the component of the phloem are living cells आप यहां इसका figure देख सकते हैं यह आपके NCRT book में भी है तो वहां से भी आप देख सकते friends अब देखिए function क्या होते हैं तो phloem transport food from leaves to other part of the plant which is known as the transportation of translocation of the food or phloem is unlike gylam is that the material can move in the both the different directions in it अब देखिए आपको question answer करना है इस questions का जो है न cut section of the steam को काड़ने के बाद यह सारे पड़ापत होता है तो आईए देखते हैं को से check yourself write the name of the component of the phloem phloem tissue तो देखिए इसके component को मैं answer दे रहा हूँ आपको ठीक है दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और वैल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल पाए और फ्रेंट इस चैनल पे आपको एक से दो दिन पहले वक्षिट की सलूशन प्रोवाइड कर दी जाती है ताकि आप अपने पढ़ाई को कंटीनी रख सके तो राइट दा कंपोनेंट अब दा फ्रेंट टिशू ठीक है तो इसके और लग्तिक है दोस्तों इसके कोस्षण है आपके एक्जाम में आएंगे ठीक है तो जालम इंट फ्रॉलों अर्-प्रेंट इसूद रहाता है इन फ्रीपर रहता है ता उस तो इसको आपके देख रहे हैं देखे देखे दाइड गुशन नोमर पॉर्थ देख रहें पॉर्ट जिसें आपको प्लांट में उसे एक्स्व्यीन करना को तो आईये इसे अच्छे तरीके से एक्स्व्लेइन करते देखिए नेakteन्स लोकेशन ऑप ग्रोद इसक्रोड इसक्रोड आप सब्सक्राइड नेसेसरी एक्य। Question number fifth देखे, why is phloem tissue is a complex permanent tissue? बहुत आसान question है. देखे, the phloem tissue are made up of more than one type of the permanent cells perform different functions, so they are called the complex permanent tissue. अगर आप भी को वीडियो पसंदा है, तो फ्रेंट्स वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिल पाए, और एक से दो दिन पहले इस चै अगरूशन प्रोवाइट है. थैंक यू, थैंक्स आलोट पर वचिं, थैंक यू.